नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। लोकसभा चुनाव में बीजेपी को तीसरी बार सत्ता में आने से रोकने के लिए राहुल गांधी पूरा जोर लगा रहे हैं। वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर है। वो लगातार अपने नेताओं को डरो मत लड़ो का संदेश दे रहे हैं। बयानबाजी भी खूब हो रही है, लेकिन इसके बावजूद भी Congress party को जबरदस्त डर सता रहा है। कांग्रेस के बड़े नेता हार का सामना करना नहीं चाहते और खबर यह है कि कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता चुनाव लड़ने से पीछे हट रहे हैं। malliaarjun kharge के बारे में ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि हो सकता है वो इस बार लोकसभा चुनाव ना लड़े। साथ ही ashok gehlot, kamanath, digvijay singh, sachin pilot और harish rawat जैसे कई बड़े दिग्गज नेता के भी चुनाव ना लड़ने की खबर है। तो आखिर ये बड़े नेता चुनाव लड़ने से क्यों कन्नी काट रहे हैं? क्या है Congress party की प्लानिंग? आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता चुनाव नहीं लड़ना चाहते,
धन्यवाद। भगदड़ मची हुई है। कॉमेडी फिल्म में होता ना जैसे कि कोई रियल हीरो आता है तो कैसे सारे लोग भागने लगते हैं, तितर बितर हो जाते हैं।
तितर बितर हो जाते हैं।
तो उसको अगर फास्ट फॉरवर्ड में देखिएगा तो और भी वो फनी सा दिखता है। Congress party उसी तरीके से फास्ट फॉरवर्ड मोड में दर्जनों, तीस के आसपास लीडर, वो न मीडिया में आ रहे हैं, न चेहरा दिखा रहे हैं, न कहीं जा रहे हैं, कुछ नहीं। क्यों? कभी आला कमान के रेंज से बाहर रहो। ये राहुल गांधी पागल हो गया है। ये राहुल गांधी सबको पकड़ पकड़ के कहता है भाई आप बड़े नेता हो चुनाव लड़ो, बड़े नेता हो चुनाव लड़ो। इसकी शुरुआत क्या हुई? और किस्मत खराब है, बघेल साहब को एग्जाम्पल बना दिया, बघेल साहब का नाम डाल दिया कि भाई वहां से लड़ो, वो लड़ना नहीं चाह रहे थे।
हम्म।
क्या है इसके पीछे की कहानी? आपने खड़गे साहब का नाम लिया। अभी हाल में मीटिंग हुई, मीटिंग में क्या हुआ कि भाई कैसे कैसे उम्मीदवार होने चाहिए। राहुल गांधी को लगता है कि माहौल पूरा बन गया है। देखिए कहां कौन से लाला लैंड में रहते हैं, उसके लोग बताते हैं, कांग्रेस के ही लोग बताते हैं कि राहुल गांधी कोई सातवें फ्लोर पे है, जमीन पे तो है ही नहीं। और वहां से उनको लग रहा है कि हमारी यात्रा से पूरे देश में ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है।
हम्म।
क्या क्या प्रॉमिस करके आ रहे हैं, महिलाओं को एक लाख रुपया देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तमाम तरह की चीजें।
भाई आपके वादे पे यकीन हो तब तो कोई बातचीत हो। शाम में बैठते हैं, दो चमचे आते हैं, बताते कि सर आज का वीडियो देखिए, ये बड़ा बढ़िया वीडियो है, हाँ very good, music is also very good, बिल्कुल सर ये तो बॉलीवुड में, आपको बॉलीवुड में होना चाहिए था, कहाँ आप, ओ खुश, ईगो सेटिस्फाइड। फिर दूसरा चमचा आएगा, सर आपने जो आज भाषण दिया है, महिलाओं को लाखों रुपए, पूरे देश में ट्रैक्शन है, सारी महिलाएं छोड़ दी मोदी को, सब लोग आपके पीछे, यंग लड़कियां तो आपके साथ पहले से ही हैं। इस तरह के हवाई किले में रहते हैं राहुल गांधी अपने। तो जब मीटिंग हुई तो राहुल गांधी ने कहा कि भाई सारे लोग, सारे, सारे बड़े लोगों को चुनाव लड़ना चाहिए। तो खड़गे साहब ने कहा कि भाई वी कैन ट्राई. तो बोला गया नहीं, वी ट्राई तो बाद में, you should become an example, आपको चुनाव लड़ना चाहिए। बहसा बहसी हो गई, सोनिया गांधी भी थी। खड़गे साहब ने साफ कहा कि मेरी उम्र बहुत हो गई है, मैं ऑलरेडी राज्यसभा में हूं और मेरे ऊपर पूरे Congress party की जिम्मेदारी है, मैं क्यों लड़ूंगा चुनाव। तो इस पे बहस इस बात को लेकर के हो गई कि जब बड़े बड़े लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे तो इसका मतलब है कि आप चाहते हैं कि मैं, मैं हार जाऊं। कहां देखिए, कहां से निकाला, कहां कंफ्यूजन निकला कि बड़े बड़े लोग इससे चुनाव नहीं लड़ना चाहते क्योंकि वो आप मुझे जीतते हुए देखना नहीं चाहते। तो पहली लिस्ट जब बन रही थी तो राहुल गांधी के तेवर कुछ और थे। उन्होंने कहा कि भाई अभी तो एक एग्जाम्पल देना पड़ेगा, बघेल साहब से पूछो। बघेल साहब ने कहा कि नहीं नहीं, नहीं अभी तो पूरे राज्य में हमको देखना है, हमको राज्य में ही रहने दीजिए।
जी।
बोले नहीं, एग्जाम्पल पेश करना पड़ेगा, भाई आपने मना किया, आप चलिए आप चुनाव लड़िए।
लेकिन Sachin Pilot तो यंग है, वो क्यों पीछे हट रहे हैं?
सारे लोग पीछे हट रहे हैं क्योंकि सेवेंथ फ्लोर पे अकेले राहुल गांधी हैं, बाकी सब जमीन पे है।
जी।
सबको समझ में आ रहा है चुनाव लड़ना हार के बराबर है। अब Kamal Nath से कहा गया, he said no, पिछली बार एक सीट आई थी, कहां? मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा, मेरा बेटा मुकुल जीता था, तो उस पे ही कंसंट्रेट करना चाहिए हम लोगों को, मतलब दूसरे सीट जीतने की संभावना नहीं है।
नहीं,
गहलोत साहब से कहा गया, बोला नहीं, नहीं अब तो हम लोगों का हो गया, अब तो हमको पूरा राज्य देखना है, बेटे को उतारो, सब लोग लॉन्च भी हो जाएंगे।
बेटे को उतार रहे हैं।
इसी तरीके से पूरे देश भर में सारे लोग जो है वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। जो कुछ लोग, भाई सलमान खुर्शीद को बोला, सलमान खुर्शीद बोले मैं नहीं लड़ूंगा। क्यों नहीं लड़ूंगा भाई? बोले बताइए, ये जो है वो कमेटी जो बनी थी टिकट बंटवारे के लिए उसके सदस्य हैं, बघेल साहब भी सदस्य हैं, गाज उन्हीं के ऊपर गिरी, सारे लोग जोक मार रहे होंगे बघेल के ऊपर कि बड़े खुश हो रहे थे कि कमेटी में रखा गया है, अलायंस बनाने वाली कमेटी में रखा गया और तुम्हारे ऊपर एक गर्दन जो है। सलमान खुर्शीद से भी कहा गया कि भाई आप चुनाव लड़िए, आपका नाम निकालते हैं। उन्होंने कहा कि भाई मैं तो नहीं कर सकता, मैं नहीं लड़ूंगा ही नहीं। हमसे बिना पूछे आपने अखिलेश यादव से गठबंधन कर लिया और मेरी जो सीट है फर्रुखाबाद वो आपने अखिलेश यादव को थमा दिया। मैं तो दूसरी जगह से लड़, लड़, कभी आज तक लड़ा ही नहीं, मैं लड़ूंगा ही नहीं। तो ये आप कहानी देखिए। तुम
लेकिन इससे Congress party को कितना नुकसान होगा? ये बड़े-बड़े नेता चुनावी मैदान में नहीं उतरेंगे, ना ही माहौल बनेगा, कुछ नहीं होगा, तो कितना नुकसान होने?
देखिए, मेरी गट फीलिंग जो है कि Congress party को इन सब चीजों से कोई नुकसान नहीं होना है।
हम्म।
नुकसान तो तब होता है कि आप 100 सीट जीत रहे हैं और बड़े-बड़े लीडर जो है वो चुनाव लड़ना बंद कर देंगे 20, तो 20 सीटों के ऊपर आप हार जाएंगे तो हो जाएगा 80। ये बड़े छोटे किसी से लड़ने का कोई माने मतलब नहीं है। तमिलनाडु पिछली बार इज्जत बचाया था, इस बार भी तमिलनाडु डीएमके इज्जत बचाएंगे।
जी।
लोग जो है वो लिखते हैं इंडी गठबंधन, कांग्रेस बताते नहीं है। Congress party कुछ भी कर ले, 30 के आसपास इनकी सीटें हैं जो ये अपनी बदौलत जीतेंगे, बाकी जगह ये हारेंगे। हार की वजह इनका नेतृत्व, इनका कंफ्यूजन और इनकी जिद कि सवेरे उठो मोदी को गाली दो, सवेरे उठो हिंदुओं को गाली दो, सवेरे उठो मुस्लिम अपीजमेंट वाले बयान दो। तो ये जो आपने जो किया है वो आपको 30 तक लेकर के जा रहा है। 30 बड़े लीडर अगर चुनाव लड़ भी लेंगे तो क्या फर्क पड़ता है?
जी।
हारना उनको भी है, हारना नौसिखियों को भी है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये जरूर है कि जब बड़े-बड़े लीडर चुनाव मैदान से भाग रहे हैं तो विपक्ष को, मीडिया को, पॉलिटिकल पंडित को, सर्वे करने वालों को ये आसान हो जाएगा कि वो ये बता सकेंगे देखिए तो सारे लोग मैदान छोड़ के भाग रहे हैं।
अब तो सवाल ये भी है कि राहुल गांधी भी जीत पाएंगे या नहीं।
अभी तो राहुल गांधी फंस गए हैं, लेकिन उसका कोई ना कोई तोड़ निकाल लिया जाएगा।
जी।
सीपीआई के सामने Congress party जो है नतमस्तक होकर के कहेगी कि भाई माफ कर दो, राहुल बाबा कहीं और से नहीं जीत सकते, तो वायनाड जो है वो छोड़ना नहीं चाह रहे। तो आप ये देखिए, जो व्यक्ति एक कंस्टिट्यूएंसी के ऊपर ढंग से कब्जा नहीं कर सकता और कुछ लोग जो है वो उसको धक्का दे दे करके प्रधानमंत्री बनाने में जुटे हुए हैं। भाई एक पुरानी कहावत है, घोड़े को आप नदी तक तो ले जा सकते हैं लेकिन पानी नहीं पिला सकते, वो तो उसको खुद पीना पड़ेगा। राहुल गांधी उसके तमाम जो इकोसिस्टम जो है Congress party का, वो राहुल गांधी को पुश कर रहा है, लेकिन पानी तक तो ही राहुल गांधी जाने में दिक्कत है, पीना तो दूर की बात है, वो नदी तक जाने को ही तैयार नहीं है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो कांग्रेस के बड़े बड़े नेता चुनाव लड़ने के मूड में नहीं है, जो कांग्रेस के लिए बड़ा झटका साबित हो सकता है। राजस्थान, एमपी, गुजरात के अलावा उत्तराखंड में भी सीनियर नेता चुनाव में उतरने के इच्छुक नहीं नजर आ रहे हैं। वरिष्ठ नेताओं के इस रुख से कांग्रेस में अंदरूनी कलह की भी स्थिति है। अगर ये बड़े नेता चुनाव लड़ते तो कुछ फायदा जरूर Congress party को होता, पर जिस तरह से कांग्रेस के दिग्गज मैदान छोड़ भाग रहे हैं वो कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा झटका है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।